दोस्तों, उम्मीद है आज की ये प्रेरक कहानी आपको बहुत पसंद आएगी। कहानी को अंत तक जरूर देखें। एक गांव में एक व्यापारी रहता था। उसकी ख्याति दूर दूर तक फैली हुई थी। एक बार वहां के राजा ने उसे चर्चा पर बुलाया। अपनी देर चर्चा के बाद राजा ने कहा, महाशय, आप बहुत ही बड़े सेठ हैं, इतना बड़ा कारोबार है आपका, पर आपका लड़का इतना मूर्ख क्यों है? उसे भी कुछ सिखाएं। सोने चांदी में अधिक मूल्यवान क्या है, उसे तो यह भी नहीं पता है। यह कहकर राजा जोर से हंस पड़ा। व्यापारी को बुरा लगा। वह घर आया, वह लड़के से पूछा, सोने चांदी में अधिक मूल्यवान क्या है? लड़का पूरे विश्वास के साथ बोला, सोना पिताजी। फिर उस व्यापारी ने कहा, तुम्हारा उत्तर तो ठीक है। फिर राजा ने ऐसा क्यों कहा? सभी के बीच मेरा मजाक क्यों बनाया? लड़के की समझ में आ गया। वह बोला, राजा गांव के पास एक खुला दरबार लगाते हैं जिसमें सभी प्रतिष्ठित व्यक्ति शामिल होते हैं। यह दरबार मेरे स्कूल जाने के मार्ग में ही पड़ता है। उन्हें पता है मैं आपका बेटा हूँ, इसलिए वह मुझे देखते ही बुला लेते हैं। अपने एक हाथ में सोने व दूसरे हाथ में चांदी के सिक्के रखकर कहते हैं कि जो अधिक मूल्यवान है वह ले लो, और मैं चांदी का सिक्का ले लेता हूँ। सभी मुझे बेवकूफ़ समझकर हंसने लगते हैं और मेरा मजा लेते हैं। ऐसा तकरीबन हर एक दूसरे दिन होता है। फिर व्यापारी ने कहा, फिर तुम सोने का सिक्का क्यों नहीं उठाते? चार लोगों के बीच अपनी बेइज्जती क्यों कराते हो, और साथ में मेरी भी? लड़का हंसा और पिता के हाथ को पकड़कर घर के अंदर ले गया और कपाट से एक पेटी निकालकर दिखाई तो चांदी के सिक्कों से भरी हुई थी। यह देखकर व्यापारी चकित रह गया। लड़का बोला, जिस दिन मैंने सोने का सिक्का उठा लिया उस दिन व्यापारी यह खेल बंद कर देगा। वह मुझे मूर्ख समझकर मजे लेते हैं तो लेने दें, यदि मैं बुद्धिमानी दिखाऊंगा तो कुछ नहीं मिलेगा, और किसी के समझने से हम मूर्ख थोड़े हो जाएंगे। असल में हम क्या हैं वह हमें स्वयं पता होना चाहिए, उतना ही काफी है। अक्लमंद व्यापारी का बेटा हूँ, अकल से काम लेता हूँ। मूर्ख होना अलग बात है और समझ जाना अलग। स्वर्ण मौके का फायदा उठाने से बेहतर है हर मौके को स्वर्ण में तब्दील करना। जैसे समुद्र सबके लिए समान होता है, कुछ लोग पानी के अंदर से टाल कर आ जाते हैं और कुछ लोग मछलियां ढूंढ लेते हैं, वहीं कुछ लोग मोती चुनकर भी लाते हैं। बेटे की इतनी ज्ञान भरी बातें सुनकर व्यापारी बेटे पर बहुत गर्व करता है। दोस्तों, इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि बुद्धिमान होने से सब कुछ नहीं होता, अर्थात जल्दबाजी में आकर ऐसे अवसर को ना भांप लिया जाए जो फायदे के बजाय नुकसान का कारण बने। बुद्धिमान का प्रदर्शन करने से पहले विचार करें कि ऐसा करने से मुझे क्या लाभ हो सकता है। दोस्तों, यह कहानी तो छोटी सी है, लेकिन हमें बात बहुत बड़ी सिखा रही है। अगर यह कहानी आपको अच्छी लगी हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।